सब एक अदर जगने की रात के मौके पर सभी जोन नौर्थ, इस्ट, वेस्ट, सेंट्रल होते हुए आज साउथ जोन में यहाँ चार मिनार मक्का मस्जिद और आगे हम लोग दौरा किये इस दोरे में हमारे साथ शहर के जॉइंट सीपी-एस-बी, यहाँ के एसीपी-चार मिनार, हमारे एसेचो साहब, रैपिड आक्शन फोर्स के असिस्टेंट कमांडेंट साहब, इंस्पेक्टर साहब और पूरे रैपिड आक्शन फोर्स के लोग हम लोग इस दोरे में देखे कि सबसे पहले तो बहुत खुशी की बात हुई कि केवल अपनी सेफ्टी के लिए नहीं केवल अपने परिवार के सेफ्टी के लिए अपने परोसी के सेफ्टी के लिए अपने महले वाले के सेफ्टी के लिए अपने शहरवाले की सेफ्टी के लिए हमारे सभी भाई बहन घर के अंदर रात में कर्फ्यू टाइप अफ सिचुएशन में अपने आपको रखे हैं यह देखकर बहुत खुशी हुई घर के अंदर रहना लॉकडाउन में यह केवल अपने आपको बचाने के लिए नहीं है यह अपने पड़ोसी अपने महले वाले अपने सभी को बचाने के लिए है इसलिए मैं तहे दिल से आप सभी का शुक्रिया आदा करता हूँ दिल में थोड़ी दुख भी है थोड़ा दर्द भी है कि रमजान के इस महीने में जो यह सबसे बड़ा फेस्टिवल का महीना है इसमें आप लोगों को घर के अंदर रहना पड़ रहा है इसलिए थोड़ी दुख भी है लेकिन क्या कर सकते हैं शहर की सेफटी देश की सेफटी सबसे बड़ी चीज है और इसलिए आप लोगों ने जो यह सैक्रिफाइस किया है यह कुर्बानी दी है कि घर की अंदर रहके इबादत करें यह काबिले तारीफ है और मैं जरूर समझता हूँ कि उपर से अल्ला सुभानावत आला यह देख रहे हैं कि जो मुश्किले हमारे हिदरबाद के लोग को हमारे इंडिया के सभी लोगों को इस वबा के कारण हुआ है और इसमें जो लोगों ने अपनी जरूरतों की कुर्बानी की है जो गरीब लोग को तकलीफ हुई है जिनकी रोजी रोटी कुछ कम हुई है उन सब को जरूर अल्ला सुभानावत आला कॉम्पनसेशन देंगे आगे मुझे इसका पूरा भरोसा है आज जगने की रात और फिर दो दिन के बाद जमातुल विदा इस तरह के फेस्टिवेल में जो एक अपने उपर सेल्फ कंट्रोल एक संजम एक अपने आपको रोक के रखने का जो एक मिसाल पेश किया है आप लोगों ने वो आगे बहुत दिनों तक लोगों के जहन में रहेगा और याद रखेंगे दस साल के बाद पचास साल के बाद जब इतिहास लिखा जाएगा तो आज का जो साल है ये 2020 जब इसकी चर्चा होगी जब इसके बारे में बात होगा कि कोरोना वाइरस के समय क्या क्या हुआ तो इस पाक महिने रमजान को जरूर याद किया जाएगा ये अपने किसम का एक यूनीक रमजान रहा और मुझे पूरा विश्वास है कि आप और हम मिलकर जिस तरीके से गवर्मेंट के बताए हुए डाइरेक्शन्स पर एक साथ चल रहे हैं दूसरे देशों के कंपैरिजन में, दूसरे शहरों के कंपैरिजन में हैदराबाद शहर सबसे पहले इस चीज से बाहर निकलेगा और इसमें मैं आप लोगों से पूरी उमीद करता हूँ खास करके अपने छोटे बच्चों को बिलकुल घर से न निकलने दे बार-बार हम लोग इस चीज का जिकर करते हैं कि छोटे बच्चे और बज़ुर्ग दोनों के ऊपर ये कोरोना वाइर्यस का कुछ ज़्यादा असर रहता है इसलिए आपकी और हमारी जिम्मेबारी है कि घर के बुज़ुर्ग और छोटे बच्चों को बिलकुल बचा कर रहे हैं एकोनॉमिक रीजन के कारण कुछ लॉकडाउन में कंसेशन्स रियायत दी गई है गवर्मेंट के तरफ से अल्टरनेट शॉप्स भी ओपिन किये गए हैं लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि अभी वाइरस चला गया वाइरस अभी है और वाइरस अभी रहेगा इसलिए इससे बचने के लिए जो बताई हुए तरीके हैं साबुन और पानी से हाथ धोना सोशल डिस्टेंस मेंटेन करना फेस पर हमेशा मास्क लगा कर रहना इन सब चीजों का एक डिसिप्लिन से अभी भी सबको जरूर इसको रखना है और इसका पालन करना है हमारे तेलंगाना गवर्मेंट के तरफ से आज जितनी भी ट्रेंस गई हैं अब तक माइगरेंट लेबरर्स के लिए एक लाख से जादा लोग अभी तक जा चुके हैं जैसा कि हमारे सीम साहब ने पहले कहा था कि जब तक जो भी तेलंगाना में रहेंगे हमारी जिम्मेवारी है उनको खिलाने के लिए उनको रखने के लिए लेकिन अगर एमर्जनसी में कोई इंसान अपने वतन अपने गाओं को जाना चाहता है अपने फैमिली से मिलने के लिए तो उसकी भी इंतजामात किये गई है और हर दिन लगभग 10 से 15 ट्रेन पिछले 15 दिनों से जा रही है और इन माइगरेंट लेबरर से बात करने से पता चला कि 95 परसेंट लोग अपने फैमिली से मिलकर महीने डेड़ महीने में वापस आएंगे और वापस जो उनकी रोजगार है यहां काम करने का जो साइट है वहां दुबारा आएंगे इस तरह की मुश्किले जिन्दगी में आती है और इस तरह की मुश्किलों में यही देखना पड़ता है कि हम और आप एक मिलकर यूनिटी के साथ कैसे रह रहे हैं और आज इस रंजान के पात महीने में सब लोगों ने मिलकर यह दिखा दिया कि देश का जो इंट्रेस्ट है जो देश का हित है वो सबसे उपर है चाहे वो कोई भी हो हम लोग सब अपने पडोसी की इज़त करते हैं और हम सब यहीं चाहते हैं कि केवल हम ही सेफ नहीं रहे हमारे पडोसी भी सेफ है तो एक बार फिर पूरे हैदराबाद सिटी पुलीस के तरफ से मैं आप सब को मुबारक बात पेश करता हूँ और आपको सेलूट करता हूँ कि आपने जो डिसिप्लिन आपने जो सेल्फ कंट्रोल का एक नमूना पेश किया